Aadimanav के पास हमारे जैसे चक नहीं थे। वह ठंड, बरसात आदि से बचने के लिए वृक्षों की छाल, पत्तों तथा जानवरों की खाल से अपना शरीर ढकते थे। इनके साथ साथ लकड़ी, सीप, पत्थर, सींग, हाथी दांत और हड्डी से बने आभूषण का भी प्रयोग करते थे। यह पक्षियों के पंखों से भी आभूषण बनाते थे। हमारे प्रदेश में आज भी कई जनजातियां ऐसे ही श्रृंगार करती है और पंख, सीप, हड्डी, लकड़ी, रंगीन पत्थर, जानवरों के सींग तथा दांतों से अपने आभूषण बनाते हैं। नवपाषाण काल तक Aadimanav ने पशुपालन और खेती करने के प्रारंभिक तरीकों की खोज कर ली। अब वह जान गया था कि शिकार के साथ साथ पशुपालन उनके लिए महत्वपूर्ण है। वह अनेक उपयोगी वस्तुओं को पालने लगा। पशुओं से वह कई तरह के काम लेता था। शिकार करने में कुत्ता, खेती करने में बैल, दूध प्राप्त करने में गाय, भैंस, बकरी, मांस प्राप्त करने के लिए बकरा, भेड़, भैंसा, सवारी हेतु बैल, घोड़ा, ऊंट आदि। पुरातत्वविदों के अनुसार भारत में कृषि की शुरुआत आज से लगभग दस हजार साल पहले हो चुकी थी। इस प्रकार Aadimanav का भोजन की तलाश में घूमना फिरना कम हो गया। अब वह जान गया था कि मानव और पशु पक्षियों द्वारा खाकर फेंके हुए फलों के बीजों से नए पौधे उगाए जाते हैं। खेती करने की कला एक महत्वपूर्ण खोज थी, जिसके कारण मानव को भोजन की तलाश में भटकने की जरूरत नहीं रही और अब उसने एक जगह बसना शौक लिया था। लेकिन मानव को जब खाद्य सामग्री की कमी पड़ने लगी, तब उसने जमीन की खुदाई, पत्थर, लकड़ी, हड्डियों से बने यंत्रों से उसके जमीन में बीज बोना शुरू किया। धीरे धीरे मिट्टी व उसकी निदाई गुड़ाई व पौधों के लिए पोषक तत्वों का महत्व जाना। वह पानी के स्रोत के निकट वाली जमीन में सामान्य खेती करने लगा। समय अनुसार धीरे धीरे कृषि का विकास हुआ। वर्तमान में अपनी आवश्यकता के साथ साथ मनुष्य ने अनेक विकसित कृषि यंत्रों का विकास किया, जिससे कम समय में अधिक फसलें ली जा रही थी। इस प्रकार आदिकाल से लेकर आज तक मानव की कृषि पर निर्भरता लगातार बढ़ती गई और कृषि के विकास के साथ साथ सभ्यता का विकास हुआ। Aadimanav की प्रगति में पहिए की खोज का महत्वपूर्ण स्थान है और यह खोज उसके जीवन यापन के लिए वरदान साबित हुई। इस खोज में मानव ने बड़ी तेजी से प्रगति की। इस खोज से मानव को कई लाभ हुए, जैसे कि भारी चीजों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने में, गहराई से पानी खींचने में, चाक से मिट्टी के बर्तनों के निर्माण में, पशुओं द्वारा खींची जाने वाली पशु गाड़ियों के निर्माण में। इस प्रकार खोज करते करते मनुष्य लगातार प्रगति करता गया।